हेलो एवरीवन, मैं हूं जयंत, एडुहब ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है दोस्तों। तो हम बात करेंगे आज चिरंजीवी योजना के बारे में। 30 अप्रैल तक रजिस्ट्रेशन नहीं कराया तो तीन माह तक करना होगा इंतजार। तो दोस्तों, हम इस चिरंजीवी योजना के बारे में पूरा समझेंगे कि ये क्या है, ठीक है। और इसकी लास्ट डेट जो है रजिस्ट्रेशन की, वो गवर्नमेंट के द्वारा 30 अप्रैल रखी गई है। और गवर्नमेंट ने ये साफ-साफ नोटिफाई किया है कि अगर आपने 30 अप्रैल तक रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है तो आपको तीन माह और इंतजार करना पड़ेगा। देखें, न्यूज देखते हैं। मुख्यमंत्री ने जनता से रजिस्ट्रेशन करवाने की अपील की है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने प्रदेश की जनता से अपील की है कि चिरंजीवी योजना में 30 अप्रैल तक रजिस्ट्रेशन करवा ले, क्योंकि इसके बाद अगले तीन माह तक पंजीयन नहीं हो पाएगा। देखो क्या कहा है अशोक गहलोत जी ने कि आप 30 अप्रैल तक रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए, अदरवाइज आगे तीन माह तक रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाएगा। गहलोत ने ट्वीट करके चिरंजीवी योजना में 30 अप्रैल तक रजिस्ट्रेशन न करवाने पर अगले तीन महीने तक रजिस्ट्रेशन नहीं हो सकने की योज, की योजना में अन्य बीमारियों के साथ कोरोना का भी पांच लाख रुपए तक का बीमा शामिल किया गया है। आर्थिक रूप से सक्षम परिवार को रजिस्ट्रेशन कराने के लिए। तो दोस्तों, आपने आप इस बात को, इस लाइन को और गौर से सुनो कि क्या है। 30 अप्रैल तक रजिस्ट्रेशन न करवाने पर अगले तीन महीने तक रजिस्ट्रेशन नहीं हो सकेगा। योजना में अन्य बीमारियों के साथ में कोरोना का भी पांच लाख रुपए तक का बीमा शामिल किया गया है। तो मित्रों, ये बहुत बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी जो कि गवर्नमेंट के द्वारा निकाली गई है। इसके अंदर आपको एक्सीडेंटल पांच लाख रुपए का बीमा मिलता है। आपको अगर आप सक्षम है, आर्थिक रूप से अगर आप सक्षम परिवार हैं, तो रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए आपको साढ़े आठ सौ रुपये प्रति वर्ष पांच लाख रुपए का बीमा मिलेगा। अगर आप सक्षम फैमिली से हैं तो आपको मात्र साढ़े आठ सौ रुपये देने हैं और प्रति वर्ष आपको पांच लाख रुपए का इंश्योरेंस मिलेगा। इन परिवार के प्रीमियम का प्रीमियम का आधा खर्चा राज्य सरकार वहन करेगी। सरकारी कर्मचारियों को इस योजना से बाहर रखा गया है। उनके लिए प्रदेश सरकार जल्दी ही सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम की तर्ज पर कैशलेस बीमा का लाभ देने के लिए राजस्थान गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम लागू करेगी। तो दोस्तों, जो ये बीमा योजना है, चिरंजीवी बीमा योजना, इसके अंदर केवल और केवल जो गवर्नमेंट सर्वेंट है, गवर्नमेंट में जॉब करते हैं, उनको बाहर रखा गया है। बाकी सब लोग इसके अंदर इन्वॉल्व हैं। केवल जो आर्थिक रूप से सक्षम है उन्हीं को साढ़े आठ सौ रुपये देकर ई मित्रा पर जाकर जो कि आपको क्या कराना है, आपका रजिस्ट्रेशन करवाना है। इसके अलावा जिसको खाद्य सामग्री मिलती है, ठीक है, जिनको राशन मिलता है, उनको रजिस्ट्रेशन करवाने की जरूरत नहीं है। किसान जो है उनको रजिस्ट्रेशन करवाने की जरूरत नहीं है। तो इस तरह से केवल आपको जो साढ़े आठ सौ रुपये देने हैं और आपको एक साल के लिए पाँच लाख रुपए का बीमा, उसके अंदर अब कोरोना को भी इन्वॉल्व कर लिया गया है। दैट मीन्स अगर आपको कोविड होता है और कोविड की वजह से आपका खर्चा लगता है तो गवर्नमेंट आपको पांच लाख रुपए तक का जो है इंश्योरेंस दे रही है। तो दोस्तों, इसलिए ये बहुत अच्छी स्कीम है गवर्नमेंट की। तो आप जो है 30 अप्रैल तक रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए, अदरवाइज आपको डिले हो जाएगा। यह योजना का स्कीम का नाम क्या है? चिरंजीवी बीमा योजना, चिरंजीवी योजना है। तो आपको इसके अंदर रजिस्ट्रेशन करवा लेना चाहिए। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, सभी तक पहुंचाने की कोशिश करें जिससे सभी को यह इंफॉर्मेशन मिल सके। गवर्नमेंट अपील कर रही है कि प्लीज आप आएं और 30 अप्रैल तक रजिस्ट्रेशन करवाएं, साढ़े आठ सौ रुपये दीजिए और आपको एक साल तक के लिए श्योर सेट पांच लाख रुपए का हम बीमा करके देंगे। Thank you friend, have a nice day, bye bye.